आईग्रेन इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज के खबर 7 जनवरी वर्ष 2020। म्यांमार में दलहन की वास्तविक स्थिति। म्यांमार विश्व के सबसे बड़े तुवर, उड़द, मूंग निर्यातक और भारत दलहन मामले में विश्व का सबसे बड़ा आयातक देश है। 2018-19 में म्यांमार से भारत ने 7 लाख टन दलहन का आयात किया, जो कुल दलहन आयात का 28 प्रतिशत है। बची मात्रा कनाडा, यूक्रेन, रशिया, यूएस, अफ्रीका से मंगाई जाती है। 1988 से म्यांमार ने दालों का उत्पादन शुरू किया था और 2019-20 तक आते आते दलहन का निर्यात एक बिलियन डॉलर के आसपास होने लगा। 1991 में भारत व म्यांमार के बीच हुए ट्रेड एग्रीमेंट से दलहन का उत्पादन बढ़ा। इस वर्ष म्यांमार में 40.6 लाख हेक्टेयर में दलहन की बिजाई की गई थी। उत्पादन बावन दशमलव पाँच लाख टन होने की संभावना, जो गत वर्ष की समानअवधि के दौरान सत्तावन दशमलव पाँच लाख टन था। चालू वर्ष में म्यांमार में दलहन उत्पादन गत वर्ष से पाँच लाख टन घटा। म्यांमार का पूरा दलहन उद्योग भारतीय डिमांड पर निर्भर। भारत के अलावा म्यांमार से बांग्लादेश, चीन, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, यूएई को भी दलहन निर्यात बढ़ा। भारत ने 2014 में म्यांमार से 5.45, 2015 में 5.07, 2016 में 3.7, 2017 में 3.9 और 2018 में 4.85 लाख टन दलहन का आयात म्यांमार से किया था। म्यांमार से 2014 में कुल दलहन का निर्यात 7.61, 2015 में 7.13, 2016 में 5.95, 2017 में 7.45 और 2018 में 8.1 लाख टन हुआ। उत्पादन की बात करें तो 2018-19 में म्यांमार में उड़द का उत्पादन 13.6, मूंग का 14.6, चना का 5.42 और तुवर का 5.45 यानी कुल उत्पादन बावन दशमलव पाँच दो लाख टन होने का अनुमान। यह आंकड़े MYANMAR pulses beans and sesame seeds merchant MPBSSMA द्वारा दिए गए हैं, जो बेहद चौंकाने वाले हैं। MPBSSMA के अनुसार म्यांमार से करीब 5.5 लाख टन उड़द, 4.5 लाख टन मूंग, 2.5 लाख टन तुवर व 2 लाख टन अन्य दलहन का निर्यात होने की संभावना। पिछले वर्ष म्यांमार से 13 लाख टन दलहन का निर्यात किया गया था, जो इस वर्ष बढ़कर 15 लाख टन पहुंच सकता है। भारत और म्यांमार के बीच दलहन व्यापार। उपरोक्त आंकड़ों से साफ जाहिर है कि तुवर, मूंग, उड़द आयात के लिए भारत की म्यांमार पर निर्भरता अधिक। भारत की आयात नीतियों में किए गए बदलाव से म्यांमार दलहन उद्योग में भी हलचल बनी रही। जैसे ही भारत दलहन का आयात खोलता है, वैसे ही म्यांमार बाजारों में तेजी बनती है। भारत द्वारा सीमित मात्रा में आयात किए जाने से म्यांमार में दलहन का बकाया स्टॉक बढ़ना चाहिए था, परंतु पिछले दो वर्षों में उत्पादन घटने के कारण बकाया स्टॉक में कमी आई। फिलहाल म्यांमार से उड़द का आयात खुला है, परंतु स्टॉक बेहद कमजोर है। 31 मार्च 2020 तक अतिरिक्त 2.5 लाख टन आयात होना मुश्किल। नई फसल फरवरी के अंत में आएगी, जिसका 31 मार्च तक आयात करने में आयातकों और निर्यातकों को मुश्किलें होंगी।
हर हाल में पोर्ट पर 15 मार्च तक उड़द का आयात करना होगा। शुरुआती दौर में नई उड़द में नमी की मात्रा अधिक हो सकती है, जिससे क्वालिटी का माल नहीं मिल पाएगा। इतने में भारत में नई उड़द मंडियों में पहुँच चुकी होगी। नई फसल आने तक भारतीय बाजारों में उड़द की शॉर्टेज बन सकती है और बाजार एक बार फिर तेज हो सकते हैं। म्यांमार में नई तुवर की हल्की फुल्की आवक शुरू हो चुकी है। शुरुआती दौर में नमी की मात्रा अधिक। आवक का दबाव 15 माइनस बीस जनवरी के बाद बनेगा। भारत में तुवर का आयात अभी बंद है। नई आयात प्रणाली शुरू होने से लेकर पोर्ट पर नया माल मई के अंत तक आएगा, यानी अगले पाँच महीनों में तुवर का आयात नहीं होगा। भारत में तुवर की चौतरफा जोरदार फसल आने की उम्मीद थी, परंतु मौसम में आए बदलाव से तुवर की फसल को हानि पहुँची। कर्नाटक, महाराष्ट्र में खड़ी फसल पर हुई बारिश से दाने में नमी की मात्रा बढ़ी, दाना दागी भी हो सकता है। आवक का दबाव 20 जनवरी के बाद पड़ेगा। कर्नाटक व गुजरात में तुवर की सरकारी खरीद 1 जनवरी से शुरू हो चुकी है। जैसे ही महाराष्ट्र में खरीद चालू होगी वैसे ही बाजार बढ़ने चालू होंगे। घटे भावों पर तुवर की स्टॉकिंग की जा सकती है। मई में माल बेचे। महाराष्ट्र में काबुली चना की स्टॉक बिजाई फसल स्थिति। महाराष्ट्र राज्य में मध्य प्रदेश की सीमा से सटे क्षेत्र शहादा, नंदुरबार, दोंडाईचा, आलमनेर, चोपा में काबुली चना की बिजाई की जाती है, जिसमें से शहादा, आलमनेर और चोपा क्षेत्र में क्वालिटी अच्छी रहती है, बाकी बचे क्षेत्र में क्वालिटी सामान्य से कमजोर रहती है। व्यापारिक सूत्रों के अनुसार इस वर्ष महाराष्ट्र में काबुली चना की बिजाई गत वर्ष से बीस माइनस पच्चीस प्रतिशत घटी। इस समय फसल बेहद दमदार नजर आ रही है। मौसम फसल के अनुकूल। व्यापारियों का मानना है कि अगर मौसम में बदलाव आया तो इससे फसल में की।